कंटेंट की रिसर्च में मेरे हाथ लगी एक ऐसी Short Film जो 30 मिनट की है एंड पूरी की पूरी FILM फोन से शूट की गई है, फोन से। बट अगर ये बताया ना जाता कि ये फोन से शूट की गई FILM है तो FILM देखकर कोई भी इस बात का अंदाजा तक नहीं लगा पाता। बात करते हैं आगे। वेल हेलो, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। Disney+ Hotstar पर एक Short Film रिलीज हुई है। एक्चुअली वो Apple India के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर भी अवेलेबल है, तो फ्री में देख सकते हो। और पहले ही बता दूं कि इस Short Film का रिव्यू करने के लिए ना मुझे Apple ने पैसे दिए ना हॉटस्टार ने। कमेंट सेक्शन में मेरे पे ऐसे छींटे मत उड़ा देना। और एक और बात, अगर आपको हीरोपंती 2 या उसके जैसे FILM बहुत ज्यादा पसंद आती है तो सॉरी, ये Short Film आपके लिए बिल्कुल भी नहीं है। ये एक fantasy रिलेटेड FILM है जो टाइम ट्रैवल के कॉन्सेप्ट पर आधारित है, तो ज्यादा लॉजिक लगाने की तो वैसे भी जरूरत नहीं है क्योंकि स्टोरी के तार कहीं पर भी जुड़ने नहीं वाले। ये शुरू भी एब्रप्टली होती है और इसका अंत भी ऐसे होता है कि आप सोचते रह जाओगे। पर जिस तरह से बस एक फोन के जरिए इस FILM को शूट किया गया है, your mind will blown away जब आप इसके विजुअल्स देखोगे। स्टोरी में एक लड़का है जो साइंटिस्ट है एंड उसने एक डिवाइस बना लिया है जिससे वो फ्यूचर देख सकता है और वो अपने प्रेमिका के बारे में कुछ अनएक्सपेक्टेड देखता है एंड now उसको अब उसे बचाना है, तो वो उसे बचा पाता है कि नहीं वो आप इस Short Film में देखोगे। मैंने ये FILM इसलिए देखी क्योंकि इसमें लिखा हुआ था एंटायरली Shot on I phone 14, तो क्यूरियोसिटी के चलते देख डाली और कंटेंट भी तो बनता है ना। ऊपर से Vishal Bhardwaj जैसा नाम जुड़ा है तो FILM देखना तो बनता है। इस FILM का पॉजिटिव साइड यह है कि पूरी FILM में आपको कहीं पर भी नहीं लगेगा कि ये पूरी की पूरी FILM एक फोन से ही शूट की गई है, Phone Camera से। और इस FILM के विजुअल्स एंड लाइटिंग काफी हटके एंड नेचुरल लगती है। उसी के चलते मैंने इसका बिहाइंड द सीन भी देखा तो हाँ, आईफोन से शूट किया तो है बट इसमें उन्होंने कुछ एक सिनेमैटिक गैजेट्स भी यूज किए हैं लाइक गिम्बल वगैरह, ताकि स्मूथली शॉट को लिया जा सके। पर ऐसे में लाइटिंग का ख्याल रखना बहुत जरूरी होता है। और जो लोग एक FILM बनाने के लिए सोचते रहते हैं कि मेरे पास वैसा वाला कैमरा नहीं है, तो भाई लोग FILM बनाने के लिए कैमरा नहीं, किडनी चाहिए। मतलब अगर आपका विजन क्लियर है और अच्छा खासा कैमरा फोन, तो आपको भी FILM मेकर बनने से कोई रोक नहीं सकता। हालांकि पोस्ट प्रोडक्शन में साउंड डिजाइन, वीएफएक्स पर भी काम किया गया है, इसीलिए Fursat FILM सिर्फ आईफोन से शूट की गई है ऐसा नहीं लगता। But I must say it's definitely a one time watch film, ताकि आप रियल सिनेमा के एस्थेटिक्स को समझ सको कि FILM बनती कैसे है। निगेटिव्स की अगर बात करें तो इस FILM की स्टोरी में उतना दम नहीं है और 30 मिनट के FILM में 5 गाने हैं, क्योंकि वैसे ये एक म्यूजिकल fantasy ड्रामा है जहां थोड़ा ड्रामा आपको गानों के जरिए भी बताया गया है। पर fantasy point of view and एक क्रिएटिव विजन को ध्यान में रखते हुए मैं दूंगा इस FILM को 3 आउट ऑफ 5 स्टार्स। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।